कृष्ण कन्हैया लाल की जय, श्री निजानंद स्वामी की जय, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
कहा निमुना एक भात का अंग खूबी सक सागर, खुशबुए नरम चकनैया सब सागर कहे योकार।
सब सागर कहे यों कर, श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। Shri Rajji के मुखारबिंद की बात चल रही है। जो रंग कहूँ गौर का तो सागर मेर तरंग। जैसे Shri Rajji का मुखारबिंद है तो उसका, उसको गौर वर्ण का कहें तो भी उससे निकलते हुए आभा है ना, तो उसमें उस वो, वो ही एक प्रकार से सागर ही है। तो उससे वो प्रकाश की तरंगें पहाड़ों की भांति, ऊंची ऊंची पर्वतों की भांति निकलती है। जो कहूँ लाल मुख अधुर, और उनके मुखारबिंद को लाल और, और उनके मुखारबिंद को और अधर को, ओष्ठों को लाल कहें तो हुए लाल, हुए सागर लाल सुरंग। तो लगता है कि वो पूरा सागर है लाल और सुरंग, बड़ा अच्छा। तो इस प्रकार का, तो ऐसे लाल लाल और बड़ा सुंदर ऐसा लगता है। हक के मुख का नूर जो सो नूर सागर जान। तो अक्षरातीत धामधनी के मुख का प्रकाश, मुखारविंद का प्रकाश से उससे मानो पूरा पूरा प्रकाश का सागर बन गया हो, ऐसा लगता है। तेज ज्योतया सलोकियाँ, उससे निकलती हुई तेज ज्योति और उसकी सुंदरता, शोभा सागर भरिया आसमान, ये पूरे शोभा का सागर है, पूरे आसमान में आकाश में व्याप्त हो गया, छा गया है, ऐसा लगता है। शोभा कसूरत की सागर अभी कहे न जाए। अक्षरातीत धामधनी के स्वरूप की शोभा है, उसको तो वैसे सागर भी कहा नहीं जा सकता। ये शोभा अति बड़ी है, ये बहुत बड़ी शोभा है, इसलिए सागर कह दिया। पर सो आवे नहीं जुआएं, किंतु वो जिह्वा के द्वारा व्यक्त नहीं की जा सकती। जैसे सागर का भी वर्णन हो सकता है, किंतु अक्षरातीत धामधनी की शोभा का वर्णन नहीं हो सकता है। अधिक होने से सागर कह दिया है।
सागर कहे यो जान के, कहे दुनिया में बड़े। तो इनको सागर का उदाहरण इसलिए दिया कि दुनिया में बड़ा सागर ही होता है। पड़िया सागर से ना निकसे, कई अंग शोभा न वास्ते। यदि सागर में कोई गिर जाता है तो उससे वो बाहर नहीं निकल पाता, वही डूब जाता है वो। तो ऐसे ही अक्षरातीत धामधनी की शोभा कोई देखने लगते हैं तो उससे में वो खो जाते हैं। तो इसलिए कई अंग शोभा इन वास्ते इनको Shri Rajji के इन अंगों की शोभा सागर के भांति इसलिए कहा है। यूं लग्या आशिक एक अंग को, सो तहाँ ही हुआ गलतान। जब अनुरागिणी आत्मा Shri Rajji के किसी एक अंग का दर्शन करती है तो तहाँ ही हुआ गलतान, वो उसी में खो जाती है, समा जाती है। इनसे कबो ना निकसे तो कहे सागर अंग सुभान। तो उससे कभी भी वो बाहर स्वयं निकल नहीं पाती है। तो इसलिए अक्षरातीत धामधनी के अंगों को सागर कहा। जैसे सागर में भी कोई डूब जाता है तो वो बाहर नहीं निकल पाता है। तो यदि उस सागर ही उसको बाहर निकाल दें तो निकल पाएगा, बाकी अपने आप तो नहीं निकल पाता है। तो इसी प्रकार ब्रह्मात्माओं को भी अनुरागिणी आत्माएं Shri Rajji के स्वरूप का दर्शन करती है तो एक एक अंग का दर्शन करते उसमें खो जाती है। तो जब अक्षरातीत धामधनी चाहेंगे तो उससे बाहर निकाल करके उसको दूसरे अंग का दर्शन करवाते हैं। ए रस रंग उपले केते कहो कई विध जिनस जुगत। इन इन सागरों में से Shri Rajji के अंगों से जो भी रस प्राप्त होता है, उनका रंग है, ये बाह्य दृष्टि से कितना कहें, कह कह करके क्या कह पाएंगे। कई विध जिनस जुगत, उसमें तो विभिन्न प्रकार की सामग्रियां हैं। फिर फिर देख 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 ही बार बार देख देख करके भी वही देख वही देख सकते हैं, देखते ही रह जाते हैं। रुए क्यों न होए तृपत, कितना भी देख लें आत्मा कभी तृप्त नहीं हो पाती है। सहज अंदर के पाइए मुख देखे हक सूरत। यदि अंदर दृष्टि से देखें तो अक्षरातीत धामधनी का मुखारविंद है, वो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का ही तो स्वरूप है, ये समझ में आएगी। तो इसलिए वो पूर्ण स्वरूप है। रस बस एक हो रही जो रूहें माहे खिलवत। और ब्रह्मात्माएं जो Shri Rajji के सानिध्य में हैं वो भी उनके ही अंग के अंतर्गत है, उससे अलग है ही नहीं।
तो Shri Rajji के अंगों की शोभा बताई नहीं जा सकती है, तो ब्रह्मात्मा उसी अंग में से है, तो इसलिए तो उसका वो, वो सब एक रस हो जाती है। जो गुनाह के दिल में सो मुख में दिखाई देता है। Shri Rajji के हृदय में जो गुण हैं वो उनके मुखारविंद से पता चलते हैं। सो देखे अरवाह रस की जो इत हुई होए सावचेत। तो जो Paramdham की आत्माएं इस नश्वर जगत में जागृत हो गई हो तो, तो इस बात को समझ पाती है। मुख बोले पीछे पाइए जो दिल अंदर के गुण। मुख से बोलते हैं, जो मुख बोले पीछे पाइए, मुख से बोलते हैं तो फिर समझ में आती है। जो दिल अंदर के गुण, दिल के अंदर के गुण है, मुँह से बोलेंगे तो पता चलेगा ना। पर मुख देखे पाया चाहे, तो अनुरागिणी आत्मा तो क्या चाह, चाहती है, देखने मात्र से, दर्शन करने मात्र से उन गुणों को जानना चाहती है। जो अंदर गुज रोशन, तो Shri Rajji के हृदय में जो गुण हैं, तो हृदय तो सीधा सीधा नहीं दिखाई देता है, तो मुखारविंद के दर्शन मात्र से वो अनुभव करना चाहती है, इसलिए मुखारविंद का वर्णन कर रही है। जो गुण हृदय अंदर सो मुख देखे जाने जाए। जो हृदय के अंदर विद्यमान गुण हैं वो मुखारविंद के दर्शन मात्र से जाने जाते हैं। ऊपर सागरता पूरन ताथे दिल की सब देखाए। कि ये ऊपर सागरता पूरन का तात्पर्य तो मुखारविंद की शोभा इतनी विशेष है, वो सागर की भांति पूरे पूर्ण है, इसलिए ताथे दिल की सब देखा, इसलिए वो दिल के गुण भी उसमें से दिखाई देते हैं। मुख मीठा सागर पूर्ण, मुखारविंद बड़ा मीठा है, मधुर है और पूर्ण सागर की भांति पूर्ण है। मुख मीठा सागर बोल, और दर्शन मात्र भी, दर्शन मात्र में भी मिठास है, और बोलते हैं वाणी तो उसमें भी मिठास है। मेहर सागर दृष्टि पूर्ण, उनकी कृपा दृष्टि पड़ती है तो वो भी तो सागर की भांति पूर्ण दिखाई देती है। लई इश्क सागर माहे खोल, तो वो ये सारे के सारे प्रेम के सागर में खुल जाते हैं। कहने का तात्पर्य तो सारे प्रेम के सागर में सब समा जाते हैं।
यूं गुण सागर केते कहूँ जो देखत सुख के रंग। इस प्रकार Shri Rajji के गुणों के गुणों को सागर की भांति कहाँ तक कहें, जो देख कर सुख के रंग, वो सुख के रंग, उसमें सुख ही सुख दिखाई देते हैं। कई सुख नहरें किरणा चले, तो उन ऐसे अनेक प्रकार के सुखों की तो नहरें चलती है, उसमें से किरणें निकलती है। कई सागर मुख सुख तरंग, तो ऐसे अनेक प्रकार के सागर, वो नहर भी क्या है, वो सागर की तरह से ही है और उसके सुख की अनेक तरंगें निकलती है। तो जितना देखते हैं उतना आनंद आता है, कहने का तात्पर्य है। कई रस रंग एक गौर में, एक रंग माहे कई रस, तो एक गौर रंग में उसमें भी अनेक प्रकार के रंग और रस भरे हुए हैं। और उन एक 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 रंग माहे कई रस, उन एक एक रंग में भी अनेक प्रकार के रस हैं। क्यों वर्णो आगे मोमिनो, ब्रह्मात्माओं के सम्मुख ये क्या बताएं। इस मुख मासुक अजीम अरस, ये मुखारबिंद है प्रियतम पूर्ण ब्रह्म परमात्मा परमधाम के स्वामी है, उनका मुखारविंद है, इसका क्या वर्णन कर सकते हैं। एक सलूकी में कई चकलाइयाँ, तो ये दोनों ही सुंदरता ही है, सलूकी भी सुंदर और चकलाई भी सुंदर ही है। तो एक शोभा में ऐसे कई सौंदर्य दिखाई देते हैं। एक चकलाई कई सलूका, ऐसी एक सौंदर्य में भी ऐसे कई प्रकार की सुंदरता शोभा दे, दिखाई देगी। ये स्वरूप कहते आगे मोमिन ब्रह्मात्माओं के सम्मुख अक्षरातीत धामधनी के दिव्य स्वरूप का वर्णन करते हुए दिल होता नहीं टूक टूक, ये दिल टुकड़े टुकड़े हो नहीं पा रहा है। दो तरफ शोभा कान भूषण, बीच नासिका शोभे दो नयन। अब कहते हैं दोनों दो, दोनों तरफ कान के आभूषण है और बीच में नासिका, तो मुखारबिंद में दोनों तरफ कान और उनके आभूषण है, बीच में नासिका है, नासिका के दोनों तरफ नयन कमल सुशोभित है। तिलक नीलाट अति उज्ज्वल, तो नासिका के ऊपर ललाट में तिलक बड़ा उज्ज्वल है। दो अधुर मधुर मुख वैन, तो दोनों अधुर हैं, दोनों अधर से मधुर, दोनों अधर युक्त मुखारबिंद से मधुर मधुर वाणी निकलती है।
सिर मुकुट एक भात का, क्यों कहूँ जुआ रंग नंग। तो सिर में मुकुट है वो भी एक भांत का, कहने का तात्पर्य एक अलग ही प्रकार का है, ऐसा कहने का तात्पर्य। क्यों कहूँ जुआ रंग नंग, तो इस जिह्वा के द्वारा उसमें जो नग हैं, रत्न हैं, उनके रंगों का क्या वर्णन करें। ना देख सकूं नूर नजरों, तो उनमें से निकलने वाला नूर है ना प्रकाश, उसको दृष्टि से हम देख भी नहीं पा रहे हैं ढंग से। कई किरणें उठे तरंगा, उनसे निकलने वाली किरणें हैं, उसके अनेक प्रकार की तरंगें उठती रहती है। कह कहे जुआ एता कहे जो ज्योत भरिया अवकाश, कह कह करके इस जिह्वा से इतना ही कहा जा सकता है कि वो आकाश में उसकी ज्योति छाई हुई है। आसमान जिमी भरपूरन, अब किन विध कहूँ प्रकाश। अब इस प्रकाश का वर्णन क्या बात करें, इससे तो आसमान और जिमी पूरा पूरा छाया हुआ है, भूमि भी छाई हुई है, पूरा आसमान भी छाया हुआ है। इन विध शोभा मुकुट की ए जुआ कर क्यों करे वर्णन, ऐसी दिव्य शोभा इस मुकुट की है, इस जिह्वा से उसका क्या वर्णन हो सकता है। शिर शोभे नूर जमाल के, नीके देखे रूह मोमिन। तो ये मुकुट तो अक्षरातीत धामधनी के भी सिर पर सुशोभित है और ब्रह्मात्माएं उसको भली भांति उसके दर्शन करती है। ए नंग जबेर कहता हूँ सो शब्द सुपन जी मिले। तो ये जवाहरात अथवा ये विभिन्न प्रकार के रत्नों की बात कह रहे हैं, ये भी इस जिमी के हिसाब से इन शब्दों का चयन किया है। इस भूमि में यही शब्द प्रयुक्त है, इसलिए वो चुने सो शब्द स्वप्न जी मिले, इस स्वप्न की भूमि से लिए हुए ये शब्द हैं। ए अरस जबेर भी क्यों कहिए जो श्रृंगार कबका के, तो ये Paramdham के रत्न है, उनको दुनिया के हिसाब से रत्न नहीं किया जा सकता, वो तो अक्षरातीत धामधनी के अंग के श्रृंगार हैं। होत जबेर पैदा जिमी से नंग अरस में इन वेदना है। जैसे भूमि में तो रत्न भूमि से पैदा होते हैं इस दुनिया में, किंतु Paramdham में कोई रत्न भूमि से पैदा नहीं होते हैं। Paramdham में ऐसा नहीं है, ये कह रहे हैं। जोत पूरन अंग ले खड़ी रूह जैसी चाहे दिल माहे। तो ब्रह्मात्माएं जैसा चाहती है ना, तो वो अक्षरातीत धामधनी के अंगों की ज्योति है वो उसी प्रकार से दिखाई देती है। उसको रत्न चाहती है तो ब्रह्मात्मा को रत्न दिखाई देता है, जैसा चाहते हैं वही दिखाई देता है।
उनके अंगों का प्रकाश ही है। ये भूमि से निकला हुआ अलग रत्न जड़ जड़ लेते हैं, ऐसा नहीं है। असल तन जिन जिनो अरस में सो कर लीजो दिल विचार, जिनका असली तन परम धाम में है, ऐसी ब्रह्मात्माएं दिल से विचार करें। हक के सिर का मुकुट सो शोभा क्यों आवे माहे सुमार। अक्षरातीत धामधनी के सिर का मुकुट है, उसकी शोभा उसका पारावार नहीं है। कैसे पारावार हो सकता है? यूं यूं ही है बीच अरस के जिन्हों जो शोभा प्यारी लागत। ऐसा समझना चाहिए कि Paramdham में जिस ब्रह्मात्मा को जैसी शोभा अच्छी लगती है, हर रूहें अरस अजीम की दिल माफक देखत। Paramdham की सभी ब्रह्मात्माएं तो अपने इच्छा के अनुकूल दर्शन करती है, इसलिए अलग अलग उसमें शोभा दिखाई देती रहती है। तुम तभी माफक इश्क के देखियो कर शहूर, तुम यहाँ भी तो अपने प्रेम के प्रेम के आधार पर तो इस पर विचार करके देखो। हिसाब न शोभा मुकुट की ए जुवान क्या करे मजकूर। तो यदि दुनिया की दृष्टि से भी देखोगे तो मुकुट की शोभा का कोई पारावार ही नहीं है, इसलिए ये जिह्वा तो क्या बात करे, क्या बताए। हक सूरत सलूकी क्यों कहूँ मोहम्मद कही अमरद। अक्षरातीत धामधनी के स्वरूप की सुंदरता की बात क्या करें, क्या कहें, बताया ही नहीं जा सकता है। इसलिए रसूल ने मोहम्मद ने भी उसको अमरद सूरत बस इतना ही कहा, बाकी आगे कोई शब्द निकल ही नहीं पाए उनसे। किशोर कही मसीह ने, सदगुरु श्री देवचंद्र जी महाराज ने तो ये दिव्य स्वरूप है, किशोर स्वरूप है, ऐसा कहा। शोभा कहीं न जाए माए हद, क्योंकि अक्षरातीत धामधनी की शोभा इस नश्वर जगत में बताई नहीं जा सकती, इसलिए थोड़ा ही बताना पड़ता है। अति सुंदर सूरत अरस की ताके क्यों कहूँ वस्त्र भूषण। अब ये वो कर दें तो तो अभी Prannath ji क्यों बता रहे हैं, तो कहते हैं ये तो अक्षरातीत धामधनी कहलाना चाह रहे हैं ब्रह्मात्माओं के लिए, इसलिए वही कहला रहे हैं, हमारे बलबूते की बात नहीं है, ऐसा बार बार उन्होंने कहा है। अति सुंदर सूरत अरस की Paramdham के ये स्वरूप है, बड़े बड़े सुंदर हैं। ताक ताके क्यों कहूँ वस्त्र भूषण, उनके वस्त्र और आभूषण की क्या बात करें, वो भी बड़े सुंदर हैं। जामा पटुका इजार माए सिफत न आवे सुकन। अक्षरातीत धामधनी के जामा पटुका इजार, इन सब की बात करें तो तो माए सिफत न आवे सुपन, ये सब इन वचनों के द्वारा बताए नहीं जा सकते, तो शब्दों की सीमा में ये नहीं आ सकते।
कहे कहे मुख एता कहे नूरे के वस्त्र, इसलिए कहा कहा करके ये जो वह इतना ही बताया सकती है कि ये सब वस्त्र हैं वो प्रकाशमय हैं, देदीप्य देदीप्यमान है। मैं कहती हूँ बुध माफक ज़्यादा जुआ चले क्यों कर, मैंने अपने बुद्धि के अनुसार कहा है, तो इससे अधिक तो मेरी जिह्वा नहीं बता सकती है। तो अभी के प्रसंग को यहीं रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
ज्यादा जुआ चले क्यों कर,
ज्यादा जुआ चले क्यों कर,
कहे कहे मुख एता कहे,
कहे कहे मुख एता कहे,
नूरे के वस्तर।
नूरे के वस्तर।
मैं कहती हूँ बुद्ध माफ कर,
मैं कहती हूँ बुद्ध माफक,
ज्यादा जुआ चले क्यों कर,
ज्यादा जुआ चले क्यों कर,
ज्यादा जुआ चले क्यों कर।
ज्यादा जुआ चले क्यों कर।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल के, श्री सदगुरु महाराज के, श्री प्राणनाथ प्यारे के, shri5 navtanpuridham के, जगत गुरु आचार्य श्री एक सौ आठ Krishnamani ji Maharaj के।